हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं इंताज भांग, Intaj Technical यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा infinix Hot 10 की Camera Settings के बारे में और एक ओवरव्यू दूंगा कैमरे की हर एक फीचर्स के बारे में। तो पूरा वीडियो जरूर देखना। और अगर आपने infinix Hot 10 की अनबॉक्सिंग वीडियो और उसके साथ मैंने उसका कैमरा रिव्यू किया है, डिटेल रिव्यू, बहुत सारे इमेजेस और वीडियो का सैंपल एनालाइज करके आप लोगों को बताया है कि उसका कैमरा क्वालिटी कैसा है, कैमरे के हिसाब से ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो ये दो वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मिल जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद उसे भी ज़रूर देख लेना। तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं infinix के Camera Settings को।
दोस्तों Camera setting की शुरुआत करते हैं सबसे पहले वाले ऑप्शन शॉर्ट वीडियो से। दोस्तों शॉर्ट वीडियो में ऊपर से शुरू करते हैं। ऊपर हमें चार ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले सेटिंग का ऑप्शन है। सेटिंग में तीन ऑप्शन दी गई है। एक डिले कैप्चर, मतलब टाइम, जितना टाइम आप सेट कर दोगे उतना टाइम के बाद शटर बटन प्रेस करने के बाद कैमरा ऑन होगा। और उसके बाद fingerprint sensor as a shutter, मतलब इसे ऑन करके रखोगे तो फिंगरप्रिंट को यूज़ करके आप इमेज और वीडियो शूट कर सकते हो। और उसके बाद रिस्टोर डिफ़ॉल्ट्स, यहाँ पे क्लिक करके आप ओके, ओके मार दोगे नीचे तो जो भी सेटिंग आप चेंज करोगे दोबारा पहले की तरह हो जाएगा। और उसके बाद हमें देखने को मिलता है फ्लैश का ऑप्शन। फ्लैश में टॉर्च और ऑफ दो ही ऑप्शन मिलता है। क्लिक करोगे तो टॉर्च हो जाएगा, as a torch camera start करो या ना करो ये लाइट जल जाएगा। और इसे बंद कर दोगे तो कैमरा ऑफ करो ऑन करो या फिर शूट करो ना करो, फ्लैश बंद ही रहेगा। उसके बाद स्पीड का ऑप्शन मिलता है। स्पीड में आधे स्पीड, मतलब एक वीडियो की नॉर्मली जितना, जितना स्पीड होता है उसकी आधे स्पीड पहले वाले ऑप्शन में देखने को मिलता है पॉइंट फाइव एक्स, और उसके बाद वन एक्स मतलब नॉर्मल, उसके बाद टू एक्स मतलब डबल स्पीड में वीडियो को कैप्चर करेगा। और उसके बाद हमें फ़िल्टर का ऑप्शन देखने को मिलता है और फिल्टर में बहुत सारे अलग-अलग फ़िल्टर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। आपको कोई भी पसंद हो तो यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद नीचे की तरफ देखें तो नीचे एक और फिल्टर का ऑप्शन दी गई है। यहाँ पे जो ये वाला साइन है, यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करके आप बहुत सारे जो प्रीसेट फिल्टर नहीं, यहाँ पे प्रीसेट दी गई है म्यूजिक के साथ। तो ऐसा देखिए आप म्यूजिक के साथ ये प्ले होगा और ऐसे वीडियो का जो, जो भी, अ, प्रीसेट दी गई है उसी तरीके से ये काम करेगा। और यहाँ पे देखिए अलग-अलग प्रीसेट में अलग-अलग तरीके का ऑप्शन मिलेगा। तो ये आप लोग खुद यूज़ करते वक्त देख लेना कौन सा प्रीसेट में क्या होता है। उसके नीचे ये वाले जो ऑप्शन है दो स्टार वाला ऑप्शन, इसमें ह्यूमन फेस जो है उसको चौड़ा या फिर लंबा करेगा। जैसे किसी का फेस बहुत ही पतला है तो मोटा करेगा, मोटा है तो पतला करेगा। ये वाले ऑप्शन चूज़ करके कर सकते हो।
दोस्तों इसके बाद बात करते हैं वीडियो के बारे में। दोस्तों वीडियो पर भी ऊपर हमें चार ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। सेटिंग में भी ऊपर दो ऑप्शन है, एक shutter sound, shutter sound on करना चाहते हो या फिर नहीं चाहते हो, और दूसरा फिंगरप्रिंट शटर, मतलब जो फिंगरप्रिंट बटन है उसे as a shutter button press use करना चाहते हो या फिर नहीं चाहते हो, उसके लिए ऑप्शन दी गई है। और उसके नीचे वीडियो क्वालिटी का ऑप्शन, वीडियो क्वालिटी में टू के, फुल एच डी और एच डी तीन ऑप्शन देखने को मिलता है और सभी वीडियो क्वालिटीज़ थर्टी एफ पी एस पे बेस्ड है। और उसके नीचे और उस, उसके नीचे कस्टम वॉल्यूम बटन जो दी गई है, मतलब मोबाइल के जो वॉल्यूम बटन है उसे आप जूम करने के लिए यूज़ करना चाहते हो या फिर as a shutter button use करना चाहते हो, वो वाले ऑप्शन दी गई है। मेरे हिसाब से जूम ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि आप फिंगरप्रिंट को भी यूज़ करके वीडियोज़ या फिर इमेज कैप्चर कर सकते हो। और उसके नीचे रिस्टोर डिफ़ॉल्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसे यूज़ करके आप कोई भी सेटिंग अगर आपका गड़बड़ हो जाए, बिगड़ जाए, तो इसको यूज़ करके ओके मार दोगे तो सेटिंग्स बिल्कुल पहले की तरह हो जाएगा। और उसके बाद जाते हैं ऊपर फ्लैश के आइकॉन पर। यहाँ पर फ्लैश के आइकॉन पे हमें तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले फ्लैश ऑफ, ये हमेशा ऑफ रहेगा। उसके बाद ऑटो, मतलब जब ज़रूरत पड़ेगा तब आप लोग फ्लैश ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। उसके बाद और उसके बाद टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है। टॉर्च पर क्लिक करते ही फ्लैश ऑन हो जाता है। कैमरा में आप वीडियो शूट करो या फिर नहीं करो, इमेजेस क्लिक करो या फिर नहीं करो, यह जलता ही रहेगा। और उसके बाद हमें यहाँ पर फिर से ब्यूटी ऑन का ऑप्शन देखने को मिलता है, ब्यूटी के। और उसके बाद यहाँ पर वीडियो के तीन जो ऑप्शन देखने को दी गई है वो भी देखने को मिलता है, जो कि हम सेटिंग में देख चुके हैं। और वीडियो के बाद एआई कैम पर जाते हैं। एआई कैमरे पर हमें ऊपर चार और पांच ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पर भी सेटिंग का ऑप्शन, लेकिन सेटिंग में ऊपर की तरफ हमें चार ऑप्शन मिलता है, एक शटर साउंड और दूसरा ग्रिड का ऑप्शन। ग्रिड में हमें रूल ऑफ थर्ड का जो कैमरा कंपोजिशन का ऑप्शन होता है, जो चीज़ होता है वही दी गई है। उसके बाद टच कैप्चर, इसे ऑन करोगे तो स्क्रीन में टच करते ही इमेजेस कैप्चर हो जाएगा, बिल्कुल ऐसे। और टच कैप्चर के बाद हमें ये वाले ए आई ऑटो वाटर मार्क का ऑप्शन देखने को मिलता है, मतलब इसे ऑन करके रखोगे तो क्या इमेजेस के नीचे आप लोगों को दिखाएगा infinix Hot 10 से कैप्चर की गई है। और उसके नीचे इमेजेस साइज, इमेजेस को जो अलग अलग साइज दी गई है, जैसे कि अभी 16 मेगापिक्सल वाला ऑप्शन सेलेक्ट है, उसके बाद 12, उसके बाद 9, अलग अलग मेगापिक्सल्स का जो साइज है वो दी गई है। उसे हाई करके रखना तो ही बेहतर है। उसके बाद डिले कैप्चर, जो टाइमर के हिसाब से इमेज क्लिक करेगा, आप शटर बटन को प्रेस करोगे तो जितना टाइम सिलेक्ट करोगे उतना टाइम के बाद इमेजेस या फिर वीडियो कैप्चर करना शुरू होगा। और उसके बाद लोकेशन का ऑप्शन है, लोकेशन ऑन करोगे तो इमेजेस और वीडियो के साथ लोकेशन का अटैच हो जाएगा। उसके बाद लेवल का ऑप्शन दी गई है, इसमें आप देख सकते हो कि आपका कैमरा कितना हिल रहा है, एक लाइन आ जाएगा स्क्रीन में। और जायरोस्कोप सेंसर की मदद से आपको बताएगा कि आपका कैमरा कितना टिल्ट हो चुका है। और उसके बाद कस्टम वॉल्यूम बटन की जो वॉल्यूम बटन है किस तरह से यूज़ करना चाहते हो, जूम के लिए या फिर इमेजेस वीडियो शूट करने के लिए।
और उसके बाद रिस्टोर डिफ़ॉल्ट्स का ऑप्शन वही वापस से सेम चीज़ दी गई है। और उसके बाद फ्लैश के आइकॉन पे क्लिक करते ही हमें चार ऑप्शन मिलता है बिल्कुल पहले की तरह। और उसके बाद हमें एच डी आर का ऑप्शन मिलता है। एच डी आर में तीन ऑप्शन है। एच डी आर ऑफ मतलब ये हमेशा ऑफ रहेगा। उसके बाद एच डी आर ऑन, और ये ऑन हमेशा हर इमेज में एच डी आर के हिसाब से इमेज क्लिक करेगा। उसके बाद एच डी आर ऑटो, जब एच डी आर की ज़रूरत पड़ेगा तब एच डी आर के हिसाब से इमेज क्लिक करेगा, वरना एच डी आर के हिसाब से इमेज नहीं क्लिक करेगा। उसके बाद इमेज का एस्पेक्ट रेशियो, ये फुल स्क्रीन का ऑप्शन। और उसके बाद four is to three, four is to three best होता है क्योंकि कैमरे की जो सेंसर होता है वो भी फोर इस टू थ्री में होता है। उसके बाद वन इस टू वन, ये बिल्कुल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से ही इमेज को अलग से क्रॉप कर सकते हो। और उसके बाद हमें फ़िल्टर का ऑप्शन देखने को मिलता है, बिल्कुल वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में जैसा मिला था वैसा ही। और उसके बाद हमें नीचे जाते हैं ए आई कैम पर, नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर कैमरा में हमें जो क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है उनमें दो ही कैमरे से आप इमेजेस वीडियोस कैप्चर कर सकते हो। एक है सिक्सटीन एम बी वाला कैमरा और दूसरा है टू एम बी वाले मैक्रो कैमरा। ये वाले जो ऑप्शन दी गई है, दूसरा ये है मैक्रो कैमरा का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो बीच वाले बहुत ही नज़दीक ले जाने पर कैमरा अच्छे से फोकस नहीं कर पाते हैं अगर उसमें मैक्रो कैमरा का ऑप्शन नहीं होता है। अब मेन कैमरा में हम शिफ्ट हो चुके हैं। और उसके बाद देखते हैं ब्यूटी का ऑप्शन, उसके बाद बोके का ऑप्शन देखने को मिलता है। बोके के ऑप्शन में आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड कितना ब्लर कर रहा है, लेकिन इसका जो एज है, इस पैकेट का जो एज है, मोबाइल का बॉक्स का जो एज है, एज को भी ये ब्लर कर रहा है। दोस्तों एंड में हमें सुपर नाइट मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है और सुपर नाइट मोड में हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। मैं इमेज कैप्चर करने के लिए क्लिक कर दिया, अब प्रोसेस हो रहा है और आप देख सकते हो यह वाला जो एरिया कितना डार्क था इसे भी ब्राइट करके इमेज कैप्चर किया है।
दोस्तों इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे जाके कमेंट कर दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।